औरे यह मोदी ने तो हधी कर दिया यार अरे डिक्टेटर इνसान है यार छोड़ न करके कर दिया मोदी ने नमस्ते गुरू एकडम सच बात कही है आपने यह मोदी ने परिशान कर दिया uit और पीएम का काम क्या होता है मौन होकर बैठ है रहना और ज्यादा से ज्यादा कुछ फाइले साइन करनी होती है और मैं कहता हूँ कुछ करना ही है तो गोटाला करो कौन मना कर रहा है अरे यार पांच साल मिले जैसे तैसे उससे कहां ये गरीबों के बैंक खाते खोलने में वेस्ट करे उससे अच्छा अपने खाते ना भर ले क्या बोलते हो और मोधी एक नंबर का ताना शाह है डिक्टेटर अरे बड़े बड़े फैसले अपने दम पे ले लिए अरे किसी के कंदे पर बंदूग तो रखनी थी नोट बंदी काला बजारी पर रोक सर्जिकल स्ट्राइक औरे भाब रे औरे कितने रिस्की फैसले लिये दे यार सच में सुसाइट जैसे और पता है कि भाई खतम हो जाएगा अगर सिस्टम ने सपोर्ट नहीं दिया तो पर नहीं भाई तो भाई है न क्या जरूर है तो सुबह पांच बचे उठकर काम पे लगने के हैं अरे लोगों की आदत भी गड़ रही है उनका इसा भीएवेर देखके एक तो पूरे साल में एक भी छुट्टी नहीं लेता और दिवाली में कहां जाता है पता है बॉर्डर पे जवानों से मिलने यह पीए मोदी एकदम बेकार है मेडिया वालों को कॉक्टेल पार्टी नहीं देता रिपोटोरों को फॉरें ट्रिप पर नहीं ले जाता अरे यहां तक कि आदमी को फैमिली के कोई वेल्यू ही नहीं इनके एक भी फैमिली मेंबर को फ्लाट नहीं जमीन नहीं फॉरें की ट्रिप नहीं अरे मोदे जी कुछ तो शरम करो कुछ तो शरम करो आपने तो दुनिया में देश का नाम कर लिया लेकिन सुना है कि उनके भाईयों के बच्चों ने अब तक प्लेन नहीं देखा अंदर से अरे भाई आप तो रिपोटर लग रहे हैं अरे ज़रा समझाईए इन सब को ज़रा समझाईए कि भाई गरीब के घर में गैस पहुचा के और पैसे वालों के घर से गैस की सबसेड़ी बंद करवा के वोट नहीं मिलते अरे वोट के लिए तो जिगर चाहिए जिगर जात बात करनी पड़ती है वोट बैंक बनानी पड़ती है और ये मेक इन इंडिया और स्टेंड अप इंडिया से क्या होने वाला है कुछ नहीं और तुम लोग मुफ्ती रेवडियां बाटते रो बस स्पाइ नहीं चाहिए हमें स्वच्च इंडिया नहИं चाहिए हमें न्यू इंडिया हमारा ओल्ड इंडिया ही बराबर है एक डम अपनी अपनी जेबे भरो सडकों पर गंदगी करो और घर रखो जकाचक सचमे ऐसा पीम तो इंडिया में आया ही नहीं है सही कहा न मैंने बाई यार ऐसा पीम तो सच में कभी नहीं आया इंडिया में किसी को इंट्रेस्ट ही नहीं है लालू प्रसाद यादव को उनके बेटे को सेट करना है मुलायन सिंग यादव अपनी पूरी फैमिली को सेट करने में लगे हैं सोनिया जी को राहूल को सेट करना है अरे पर ये तो सोचो कि इस देश को सेट करने में किसको इंटरेस्ट है अगर आज मोधी फेल हुआ न तो अगले सो सालों तक कोई प्राइम मिनिस्टर करप्शन के सामने लड़ने की हिम्मत ही नहीं करेगा सिर्फ दो हाथ जोड़ेगा और तौबा करेगा फिर बस करते रहना मेरा भारत महान मेरा भारत सर, सर मुझे आपका नमबर दो न मैं इस पर स्टोरी करूँगा सर, आपका नाम मैं हूँ विकास मैं हूँ गुजरात सेव कर लेना